Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में बात करेंगे आप अगले क्वेश्चन की, ठीक है, जो कि आपका जूलॉजी का क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, ठीक है। जूलॉजी का क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है जूलॉजी का। इससे पहले हमने फिफ्टीन तक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की, जो कि आपसे कह रहा है कि मूत्र निर्माण में वृक्क के महत्व पर प्रकाश डालिए। मूत्र निर्माण में वृक्क के यानी कि किडनी, ठीक है, किसका, किडनी, ठीक है। या अथवा आपसे कुछ इस तरह से पूछ सकता है कि किडनी या वृक्क की संरचना तथा कार्यों का वर्णन कीजिए, ठीक है। वृक्क की संरचना या उसके कार्य आपने बताने हैं, उसकी संरचना बनानी है और क्या कार्य होते हैं जो आपके किडनी के, ठीक है। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मूत्र निर्माण में वृक्क के महत्व पर प्रकाश डालिए, या आपसे कहेगा कि वृक्क की संरचना तथा कार्यों का जो है वर्णन कीजिए, ठीक है। तो हम बात करते हैं आंसर की। कह रहा कि मैमल्स यूरियोटेलिक जंतुओं में यूरिया उत्सर्जन होता है। मैमल्स आपके जो स्तनधारी होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, स्तनधारी, यूरियोटेलिक जो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, ठीक है, उनमें यूरिया उत्सर्जन होता है। यूरिया के उत्सर्जन में, किसके, यूरिया के उत्सर्जन में किडनी, जिन्हें हम क्या कहते हैं, गुर्दे कहते हैं, विशेष रूप से कार्य करते हैं, ठीक है। यूरिया के उत्सर्जन में आपके जो किडनी होते हैं या गुर्दे होते हैं, ये इनका कार्य जो है विशेष होता है, कह रहा था एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स कहलाते हैं। इन्हीं को हम एक्सक्रेटरी या आपके उत्सर्जी अंग कहते हैं। क्या कहते हैं, उत्सर्जी अंग कहते हैं, ठीक है। कह रहा उत्सर्जी अंग, मुख्य उत्सर्जन अंग एक जोड़ा गुर्दे होते हैं। क्या होते हैं आपके जो मुख्य उत्सर्जी अंग होते हैं वो क्या होते हैं आपके, एक पेयर या एक जोड़ा आपके क्या होते हैं, गुर्दे होते हैं, जो आपके एब्डोमिनल कैविटी में वर्टिब्रेटल कॉलम के दोनों ओर स्थित होते हैं। कहाँ होते हैं आपके, एब्डोमिनल कैविटी में, ठीक है। अब मतलब कि आपके पेट गुहा के थोड़ा नीचे, ठीक है, कहाँ होते हैं आपके पेट गुहा के थोड़ा नीचे ये दोनों स्थित होते हैं। और कह रहा है कि दाहिनी किडनी जो आपकी राइट हैंड साइड वाली किडनी होती है वो बाएं की अपेक्षा थोड़ा ऊपर स्थित होती है, ठीक है। जो आपकी राइट हैंड साइड वाली किडनी होती है वो आपकी लेफ्ट हैंड साइड वाली किडनी से थोड़ा सा आपकी ऊपर होती है, ठीक है। मान लो ये आपकी क्या है, राइट हैंड साइड वाली किडनी है, ठीक है, राइट हैंड साइड वाली किडनी है, ये कहाँ होगी आपकी लेफ्ट हैंड साइड वाली किडनी से थोड़ा सा ऊपर होगी, तो ये आपकी क्या हो जाएगी, लेफ्ट हैंड साइड वाली किडनी, कुछ इस तरह से जो है होती है, ठीक है। राइट हैंड साइड वाली किडनी कहाँ होगी, थोड़ा ऊपर कहाँ से, लेफ्ट हैंड साइड वाली किडनी के, ठीक है। कह रहा है मनुष्यों में यह करीब ग्यारह से तेरह सेंटीमीटर, कितनी, ग्यारह से तेरह सेंटीमीटर लंबी, मतलब यहाँ से यहाँ तक की लंबाई होगी कितनी, ग्यारह से और तेरह सेंटीमीटर, ठीक है। तथा पाँच से सात पॉइंट पाँच सेंटीमीटर चौड़ी। और इसकी अगर हम चौड़ाई की बात करें ऐसे तो वो कितनी होगी? पाँच से साढ़े सात सेंटीमीटर चौड़ी, ठीक है। सेम के बीज के आकार की होती है। इसका आकार कैसा है? सेम के बीज के तरह है, ठीक है, कुछ इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। तो इसका आकार कैसा होता है कि ये 11 से 13 सेंटीमीटर लंबी और 5 से साढ़े सात सेंटीमीटर चौड़ी होती है, ठीक है। किसकी बात है? मनुष्यों में, ठीक है। नेक्स्ट के बाद कह रहा है बैक में एक एंड, ठीक है, बैक मतलब पीछे, किडनी के पीछे के पीछे पिछले भाग की अगर हम बात करें तो कह रहा है एक एंड सेकंड थोरेसिक स्पाइन के लेवल और दूसरी एंड, ठीक है, जो इसका दूसरा सिरा होता है वो कहाँ होता है? थर्ड लंबर स्पाइन पर होता है, ठीक है। एक एंड आपका जो सेकंड सिरा होगा वो कहाँ होगा? थोरेसिक स्पाइन के लेवल पे, और दूसरा एंड कहाँ होगा इसका? थर्ड लंबर स्पाइन पर होता है, ठीक है। किडनी आपका रिट्रोपेरिटोनियल, ठीक है, क्या होता है? रिट्रोपेरिटोनियल, ठीक है, जिसे कहते हैं ऑर्गन है, क्या है? मतलब पूरे मलाशय का, किसका? जो आपका मलाशय का और तंत्र होता है उसका कहते हैं, कह सकते हैं कि मतलब उसका पिछला भाग होता है, ठीक है, किसका? पूरे मलाशय का, मलाशय का पिछला भाग, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो आपका किडनी है वो क्या है? रिट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन है, यानी कि पूरे मलाशय का आपका पिछला भाग है, ठीक है, किसका? पूरे मलाशय का पिछला भाग है। और कह रहा है इनका कार्य ब्लड को फिल्टर करके यूरिन प्रोड्यूस करना है। मेन कार्य क्या है? ये ब्लड को क्या करते हैं? फिल्टर करते हैं या उसको छानते हैं, और उसके बाद क्या करते हैं? ये क्या करते हैं? यूरिन का फॉर्मेशन करते हैं या आपका जो है यूरिया प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। औतिकी अगर हम बात करें, औतिकी या हिस्टोलॉजी, तो कह रहा है कि इसे दो भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन से दो भाग? एक तो आपका बाहरी कॉर्टेक्स होता है और दूसरा क्या होगा आपका भीतरी मेडुला, ठीक है। बाहरी कॉर्टेक्स और भीतरी मेडुला, दो भागों में इसको बांटा गया है, ठीक है। किसको? किडनी को। कह रहा है एक बगल से यह अंदर की ओर दबी होती है, किससे? एक बगल से यह कहाँ दबी होती है? आपके थोड़ा अंदर की ओर दबी रहती है, इसे क्या कहते हैं? पेल्विस कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं? जो अंदर की ओर दबी रहती है इसे कहते हैं पेल्विस, ठीक है। यहीं से मूत्र नली क्या होता है आपका? यूरिएटर, ठीक है, यूरेटर, यहीं से क्या निकलता है आपका? मूत्र नली या यूरेटर निकलता है, जो आपकी रेनल आर्टरी तथा रेनल वेन भी स्थित होती है। इसमें क्या होता है आपका? रेनल आर्टरी, क्या? रेनल आर्टरी और आपका रेनल वेन, रेनल वेन दोनों ही इसमें जो है उपस्थित होती हैं, ठीक है। तो आर्टरी को हम कहते हैं धमनी, क्या कहते हैं? धमनी। रेनल आपका क्या हो जाता है? गुर्दा, तो यानी कि गुर्दा धमनी और आपका गुर्दा शिरा दोनों जो है इसमें आपके उपस्थित रहते हैं, ठीक है। गुर्दा धमनी और आपका गुर्दा सिरा, ये दोनों चीजें आपकी इसमें जो है पाई जाती हैं। कह रहा है प्रत्येक किडनी बहुत से मूत्र सूत्राकार ट्यूबुल्स द्वारा भरी होती है। प्रत्येक किडनी में क्या होंगे आपके सूत्राकार जो है कुछ इस तरह से ट्यूबुल्स जो है इसमें लगे रहेंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से। कह रहा है इन्हें नेफ्रॉन्स कहते हैं। इन्हीं को क्या कहते हैं? नेफ्रॉन्स कहते हैं। Nephrons, N E P H R O N S, nephrons या नेफ्रिडियल ट्यूब्स कहते हैं। नेफ्रॉन या नेफ्रिडियल ट्यूब्स इन्हीं को कहते हैं, नेफ्रिडियल ट्यूब्स, ठीक है। अथवा यूराइनरी ट्यूब ट्यूबुल्स भी कहते हैं, या इनको क्या कहते हैं, यूराइनरी ट्यूबुल्स भी जो है इनको कहते हैं, ठीक है, या यूराइनरी नलिका भी इनको कहते हैं। ट्यूबुल्स मीन्स नलिका होता है आपका, ठीक है। इन्हें यूराइनरी फिल्ट्रेशन की इकाई कहते हैं। क्या कहते हैं? यूराइनरी फिल्ट्रेशन की इकाई, मतलब कि जो आपका इसमें फिल्ट्रेशन होता है यूरिन का, उसकी इकाई कहते हैं। यानी कि यही छोटे-छोटे मिलकर क्या करते हैं, एक बड़ा यूराइनरी फिल्ट्रेशन की तरह काम करते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनको क्या कहेंगे, इकाई कहते हैं यूराइनरी फिल्ट्रेशन की, ठीक है। यूराइनरी यूट्यूब यूराइनरी ट्यूबुल्स की अगर हम बात करें तो यूराइनरी ट्यूबुल्स जो आपके यूराइनरी ट्यूब्यूल या नेफ्रॉन अथवा इन्हीं को मैलपीगियन ट्यूब्यूल कहते हैं। क्या कहते हैं? मैलपीगियन नलिका, मैलपीगियन नलिका, ठीक है, या यूराइनरी ट्यूबुल्स या नेफ्रॉन, ठीक है। कह रहा है गुर्दे में ये कौन सी मैलपीगियन ट्यूबुल्स, ये आपका फिल्ट्रेशन यूनिट के रूप में कार्य करते हैं। कौन सा? मैलकी मैलपीगियन ट्यूबुल्स या मैलपीगियन नालिका। इनका काम क्या होता है? ये आपका फिल्ट्रेशन यूनिट के रूप में कार्य करते हैं, मतलब कि किडनी की फंक्शनल यूनिट होते हैं, यानी कि किडनी की एक क्रियात्मक इकाई होते हैं, या इन्हीं के आधार पर जो है किडनी सुचारू रूप से काम करती है। संरचना की अगर हम बात करें तो कह रहे हैं प्रत्येक ट्यूब्यूल 75 मिनट से 101.25 मिनट तक लंबा होता है, ठीक है। कितना? 75 से 1.25 मिनट तक क्या होता है, लंबा होता है। और इसे दो भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन से दो भाग हैं? कह रहा है एक आपका होता है वुमेन्स वुमेन्स कैप्सूल, दूसरा आपका होता है ट्यूबुल्स, ठीक है। वुमेन्स कैप्सूल और आपका दूसरा है ट्यूबुल। तो इनको दो भागों में बांटा जा सकता है, बोमेन संपुट और ट्यूबुल्स। तो ये आपका है structure mammalian kidney in section, ठीक है। क्या है? मैमेलियन किडनी इन सेक्शन, जो आपका स्तनधारी होते हैं उनके किडनी की ये संरचना है, ठीक है। इसको क्या कर दिया, बीच से काट के लगा दिया है, जिससे कि आपको बिल्कुल सामने वाला जो है उसके अंदर की पूरी जो है संरचना दिखाई दे रही है, ठीक है, कुछ इस तरह से।
हो जाएगा। तो ये आपकी क्या है, किडनी की कुछ संरचना है इस तरह से। ये जो है आपकी किडनी की संरचना कुछ इस तरह से हो जाएगी यहाँ पर। और ये जो है आपकी इस तरह से ये नेफ्रॉन्स कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? नेफ्रॉन्स कहते हैं, ठीक है, इन संरचनाओं को। ये संरचनाएं आपकी क्या कहलाती हैं? नेफ्रॉन्स कहलाती हैं, ठीक है। इस तरह ये सभी संरचनाएं आपकी क्या कहलाएंगी? इस तरह से जो है ये नेफ्रॉन्स कहलाती है, ठीक है। इस तरह से आपने क्या करना है, किडनी का एक स्ट्रक्चर बना लेना है, ठीक है। स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करने को आएगा तो इस तरह से आपको क्या करना है, किडनी का एक स्ट्रक्चर जो है ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद ग्लोमेरुल्स की अगर हम बात करें, जो आपका ग्लोमेरुल्स होता है, इसकी अगर हम बात करें तो ये क्या होता है आपका कोशिका गुच्छीय भाग होता है। क्या होता है आपका? कोशिका गुच्छीय भाग होता है, ठीक है। इनमें क्या पाए जाते हैं आपके छोटे छोटे गुच्छे टाइप पाए जाते हैं, ठीक है। ये आपका क्या होता है, ग्लोमेरुल्स कोशिकीय कोशिका गुच्छीय भाग होता है, इसमें आपके छोटे छोटे जो है गुच्छ पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका क्या आ जाता है, नेफ्रॉन। क्या है? एन नेफ्रॉन्स, ठीक है। क्या है आपके नेफ्रॉन्स, जो आपकी छोटी छोटी संरचनाएं होती हैं, ठीक है। इस तरह की, इस तरह की जो हम इस तरह से देख रहे थे, ऐसी ऐसी ये संरचना है, ठीक है। कुछ इस तरह से जो है आपकी बनी होती हैं ऐसे ऐसे, इन्हीं को कहते हैं नेफ्रॉन्स। फिर आपका आ जाता है ग्लोमेरुलस, ठीक है, ग्लोमेरुलस, ठीक है। तो ग्लोमेरुलस की अगर हम बात करें तो ये भाग क्या आ जाता है आपका, ग्लोमेरुलस, जो आपका इस तरह से भाग पड़ा हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपका आ जाता है कलेक्टिंग डक्ट। क्या? कलेक्टिंग डक्ट या कलेक्टिंग डक्ट, जो कि आपका ये वाला भाग कहलाता है, ठीक है। इधर इस वाले भाग को हम क्या कहते हैं, कलेक्टिंग डक्ट कहते हैं, ठीक है, जो कि संग्रहण करता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो ये वाला ब्लैक वाला पोर्शन दिखाई दे रहा है, इसे क्या कहते हैं, रीनल आर्टरी। क्या कहते हैं, गुर्दे की ये क्या होती है, धमनी होती है। क्या होती है ये, गुर्दा धमनी कहते हैं इसको। क्या कहते हैं, गुर्दा धमनी। उसके बाद क्या जाता है आपका रीनल वेन। ये जो आपकी संरचना दिखाई दे रही है इसे कहते हैं रीनल वेन, या क्या कहते हैं गुर्दा, अभी हमने पढ़ा था गुर्दा शिरा के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका क्या आ जाता है, उसके बाद आपका आ जाता है पेल्विस, ठीक है। क्या है आपका पेल्विस, इसे कहते हैं श्रोणी। क्या कहते हैं, जो कि आपका एक श्रोणी होता है, ठीक है। उसके बाद आपका क्या आ जाता है यूरेटर, ठीक है। क्या आ जाता है आपका यूरेटर या मूत्र मार्ग जिसे कहते हैं।
इसकी अगर हम बात करें सबसे बाहरी भाग को क्या कहते हैं? कॉर्टेक्स, जो अभी हमने पढ़ा था आउटर कॉर्टेक्स, क्या होता है? आउटर कॉर्टेक्स, ठीक है। सबसे बाहरी जो एक आपको परत दिखाई दे रही है, इसे क्या कहते हैं? आउटर कॉर्टेक्स, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर जो संरचनाएं हैं इनको क्या कहते हैं? मेडुला कहते हैं। क्या कहते हैं? मेडुला, ठीक है। इसके अंदर जो आपकी संरचनाएं दिखाई दे रही हैं, ये वाली इस तरह की जो गुच्छ बने हुए हैं, ठीक है, उनको कहते हैं मेडुला। उसके बाद जो आपका क्या आ जाएगा? रेंज्ड कैप्सूल, क्या है आपका? रेंज्ड कैप्सूल, ठीक है। क्या होता है आपका? रेंज्ड कैप्सूल, कैप्सूल कहलाता है, ठीक है। सॉरी, ये जो आपका सबसे बाहरी भाग है इसी को कहते हैं रेंस कैप्सूल, ठीक है। उसके बाद ये जो आपका कुछ भरा रहता है इसमें डॉट डॉट डॉट, इसे कहते हैं कॉर्टेक्स, ठीक है। ये क्या होता है आपका आउटर कॉर्टेक्स, और इधर आपका क्या होता है? एक इनर कॉर्टेक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा आपका मेजर कैलेक्स, जो कि आपकी ये संरचना होती है, ठीक है। तो इन संरचनाओं को क्या कहते हैं? मेजर कैलेक्स कहते हैं, ठीक है। क्या होती है आपकी? मेजर कैलेक्स संरचनाएं होती हैं। और आपका क्या होता है? एक माइनर कैलेक्स होता है, ठीक है। मेजर मतलब मुख्य, और दूसरा क्या होता है? छोटी छोटी यहाँ पर संरचनाएं बनी होती है सबसे बाद वाले भाग में, कुछ इस तरह की संरचनाएं दिखाई देनी, इनको कहते हैं माइनर कैलेक्स, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये आपकी एक लाइन डाल दी है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपका? मेडुलरी, ठीक है। क्या हो जाएगा? मेडुलरी भाग हो जाएगा आपका ये, जिसमें आपकी कुछ इस तरह की संरचनाएं जो है पाई जाती हैं, ठीक है। तो इस तरह की संरचनाओं वाले भाग को क्या कहेंगे हम? मेडुलरी कहेंगे, ठीक है। और ये आपका क्या हो जाएगा? पैपिला, क्या हो जाएगा आपका? पैपिला, जिसे कहते हैं ओपनिंग टू कैलिक्स, जो कि आपका कैलिक्स में खुलता है, ठीक है। मेडुला आपका कहाँ खुलता है? कैलिक्स में खुलता है। तो इस तरह से आपने क्या करना है, सभी पार्ट्स के या उसके अंगों के नाम लिख देना है, और आपने क्या करना है, एक जो है आपका किडनी का एक स्ट्रक्चर बना देना है, ठीक है। इस तरह से एक सेक्शन बना देना है किडनी को और उनके नाम लिख देने हैं, ठीक है। तो ये आपसे स्ट्रक्चर या संरचना पूछा गया है, इसलिए आपको क्या करना है, सभी नाम जो है अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। देख लो किस तरह से जो है नाम उसके लिखे हुए हैं। नेक्स्ट, बोमेन संपुट क्या होता है भाई? बोमेन संपुट जो अभी हमने देखा था, बोमेन संपुट कह रहा है यह सूक्ष्म प्याले के समान होता है। किसकी तरह होता है आपका? सूक्ष्म प्याले के समान होता है, कुछ इस तरह से, ठीक है। इसकी परिधि कितनी होती है? 200 म्यू, ठीक है। कितनी होती है? 200 म्यू होती है या 200 माइक्रो होती है, ठीक है। इस कैप्सूल में अफरेंट ब्लड वेसल अंदर की अंदर घुमाकर कई महीन वाहिनियां में बटकर ग्लोमेरुलर की रचना करती है। अब इसमें क्या होता है, कैप्सूल में अफरेंट कोशिकाएं, ठीक है, जो आपका क्या होता है? बोमेन कैप्सूल होता है। इसमें क्या होगा? इस कैप्सूल में अफरेंट ब्लड वेसल्स, जो आपकी अफरेंट ब्लड वेसल्स या ब्लड वाहिकाएँ होती है, वो क्या होती है? अंदर की ओर घुमाकर, ठीक है, अंदर की ओर घुमाकर कई महन वाहिकाएँ में बटकर क्या बनाती है? ग्लोमेरुलर, ठीक है, क्या बनाती है? ग्लोमेरुलस बनाती है, ठीक है, ग्लो ग्लोमेरुलस बनाती हैं, ठीक है, क्या बनाती हैं? ग्लोमेरुलस संरचना बनाती हैं, जो अंत में इफरेंट ब्रांच के रूप में बाहर निकलती है। किसके रूप में? अभी अंत में क्या निकलेगी? इफरेंट ब्रांच के रूप में बाहर निकलेगी, ठीक है। पहले क्या था आपका? अफरेंट, अफरेंट ब्लड वेसल्स, फिर बाहर किस रूप में निकलेगी आपकी? इफरेंट ब्रांच के रूप में ये बाहर निकलती है। कह रहा है ट्यूब्यूल का भाग गुर्दे के कॉर्टेक्स भाग में स्थित रहता है। गुर्दे के किसमें रहता है? कॉर्टेक्स भाग में जो है ट्यूब्यूल्स का भाग प्रेजेंट रहता है। कह रहा है कैप्सूल बाहरी भित्ति, बाहरी भित्ति स्क्वैमस एपिथेलियम द्वारा निर्मित होती है। जो आपका कैप्सूल है इसकी बाहरी भित्ति किसकी बनी होती है? स्क्वैमस एपिथेलियम, ठीक है, स्क्वैमस एपिथेलियम से बनी होती है, ठीक है, कैप्सूल की बाहरी भित्ति। कह रहा है जो बेसमेंट मेम्ब्रेन पर रेस्ट करती है, किस पर रेस्ट करती है? बे, बेसमेंट मेम्ब्रेन पर ये टिकी रहती है या उस पर रेस्ट करती है। भीतरी भित्ति विशेष प्रकार की कोशिकाओं की बनी होती है। इसके अंदर जो भित्ति होती है वो अन, अलग दूसरी या विशेष प्रकार की कोशिकाओं से जो है बनी रहती है, ठीक है। इन्हें क्या कहते हैं? पोडोसाइट्स कहते हैं। इन्हीं को क्या कहते हैं? पोडोसाइट्स कहते हैं, जिनसे जिनसे आपकी भीतरी भित्ति जो है मिलकर बनी होती है। क्या कहलाती है आपकी? पोडोसाइट कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है कुंडलित नलिका, जिसे कहते हैं कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका? बी क्या है आपका? कुंडलित नलिका या कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। यह एक लंबी नलिका के रूप में होता है, ठीक है, किसके? एक लंबी नलिका के रूप में होता है, ठीक है। आपकी एक लंबी नलिका होगी। इसे तीन भागों में बांटा जा सकता है। तो वो कौन कौन से तीन भाग है जिसमें क्या करा है? कुंडलित नलिका को बांट दिया है, ठीक है, किसको? कुंडलित नलिका को बांट दिया है। तो नंबर एक कौन सा हो जाएगा आपका? समीपस्थ कुंडलित नलिका। क्या हो जाएगा? समीपस्थ, यानी कि पास वाली, ठीक है, क्या कहते हैं इसको? प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल, यानी कि पास वाली समीपस्थ जो कुंडलित नलिका होती है उसे कहते हैं प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब। यह ट्यूबुल का प्रारंभिक भाग है। कौन सा है आपका? सबसे प्रारंभिक भाग है, कह रहा है जो करीब 14 mm होता है। कितना mm का होता है? लगभग 14 mm लंबा होता है, ठीक है। इसका भीतरी व्यास करीब 50 से साठ माइक्रो होता है। इसका भीतरी अगर हम व्यास की बात करें तो ये कितना होगा आपका? पचास से साठ माइक्रो के आसपास रहता है, ठीक है। ये ब्रुश बॉर्डर कोशिकाओं द्वारा निर्मित होती हैं, ठीक है। तो ये किससे बनती हैं? ब्रुश बॉर्डर कोशिकाओं द्वारा जो है ये आपका बना होता है, ठीक है। कौन? समीपस्थ कुंडलित नलिका की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका पहला भाग हो गया किसका? कुंडलित नलिका का, ठीक है। पहला भाग क्या था? समीपस्थ कुंडलित नलिका। दूसरे के अगर भाग की हम बात करें तो क्या है आपका? हेनले लूप। क्या है? हेनले लूप। ये आपका दूसरा भाग है किसका? कुंडलित नलिका का, ठीक है। लूप ऑफ हेनले या हेनले लूप। कह रहा है यह ट्यूब्यूल का मुख्य भाग होता है, ठीक ठीक है। ट्यूब्यूल का कैसा भाग होता है? मुख्य, और इसका आकार कैसा होता है? यू के आकार का होता है, ठीक है। तथा यह यू के आकार का लूप होता है। किसके आकार का होता है? यू के आकार का एक लूप होता है या आकृति होती है। कह रहा है इस लूप को तीन भागों में बांटा जा सकता है। अब ये लूप जो है आपका हेनले लूप, इसको भी तीन भागों में बांटा गया। कौन कौन से भाग हैं आपके? नंबर एक क्या? डिसेंडिंग लिम्ब। क्या है पहला? डिसेंडिंग लिम्ब है। दूसरा है आपका लूप प्रॉपर। क्या है आपका? लूप प्रॉपर एंड तथा आपका क्या है? असेंडिंग लिम्ब, ठीक है। तो पहला क्या था आपका? डिसेंडिंग लिम्ब, और दूसरा क्या था आपका? लूप प्रॉपर एंड थर्ड क्या था आपका? असेंडिंग लिम्ब, ठीक है। तो असेंडिंग, डिसेंडिंग, डिसेंडिंग एंड आपका लूप प्रॉपर। तो ये तीन भाग हो जाएंगे आपके हेनले लूप के, ठीक है। हेनले लूप के तीन भाग। कह रहा है ये तीनों भाग कैसे होते हैं? स्क्वैमस एपिथेलियल सेल, ठीक है, स्क्वैमस एपिथेलियल सेल्स द्वारा बने होते हैं। तो ये तीनों भाग किसके बने होते हैं ये याद रखना है, ठीक है। स्क्वैमस एपिथेलियल सेल्स द्वारा ये तीनों भाग आपके बने होते हैं। कौन कौन से? डिसेंडिंग लिम्ब हो गया, लूप प्रॉपर हो गया एंड आपका असेंडिंग लिम्ब हो गया, ठीक है, जो कि आपके क्या है हेनले लूप के तीनों भाग हैं, ठीक है। किसके बने होते हैं? स्क्वैमस एपिथेलियल सेल्स के जो है बने होते हैं। थर्ड अगर हम बात करें तो आपका थर्ड क्या हो जाएगा? दूरस्थ कुंडलित नलिका। क्या हो जाएगा? दूरस्थ या डिस्टल कन्वोल्यूटेड सेल ट्यूबुल जिसे हम कहते हैं, ठीक है, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल जो कि आपका कहलाता है, ठीक है, दूरस्थ कुंडलित नलिका। ये क्या होता है? कह रहा है यह ट्यूब्यूल का कौन सा भाग होता है? अंतिम भाग होता है, ट्यूब्यूल का अंतिम भाग होता है तथा कलेक्टिंग ट्यूब्यूल में खुलता है। कहाँ खुलता है आपका ये? कलेक्टिंग ट्यूब्यूल में जो है खुलता है आपका कौन? दूरस्थ कुंडलित नलिका। कहाँ खुलेगा? कलेक्टिंग ट्यूब्यूल में खुलेगा, ठीक है। अभी हम जो स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसमें आपको कुछ इसी तरह का मिलेगा। कह रहा है यह करीब छः एम एम लंबा, लंबाई कितनी होती है इसकी? लगभग छः एम एम, ठीक है, कितनी? छः एम एम तथा चौड़ाई चालीस से साठ माइक्रो होती है, ठीक है। इसकी चौड़ाई होगी वो कितनी होगी? इसकी चौड़ाई कितनी होगी आपकी? साठ से चाल, चालीस से साठ जो है माइक्रो होगी, ठीक है। यह चौकोर कोशिकाओं द्वारा बना होता है। कैसी कोशिकाओं द्वारा बना होता है? कुछ इस तरह की जो है चौकोर कोशिकाओं द्वारा ये आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है।
अब आपका आ गया मूत्र निर्माण की क्रियाविधि, यानी कि जो आपका यूरिन है उसका मैकेनिज्म क्या है, ठीक है, यूरिन के फॉर्मेशन का मैकेनिज्म क्या है, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ यूरिन फॉर्मेशन, मूत्र का निर्माण कैसे होता है, वो क्रिया आपने यहाँ पर पढ़नी है, उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। कह रहा है कि पूरे ट्यूबुल के ऊपर इफरेंट ब्रांच का जाल बिछा रहता है। किसका? जो आपका ट्यूबुल्स होता है उसके ऊपर आपका क्या होता है, जो इफरेंट कोशिकाएं होती हैं उनका एक जाल सा जो है आपको बिछा मिलेगा, ठीक है, क्या मिलेगा आपको, एक जाल सा जो है बिछा मिलेगा, अर्थात ट्यूबुल की कोशिकाएं इफरेंट वेसल्स के संपर्क में रहती हैं, ठीक है, जब जाल है तो वो उसके संपर्क में रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है, ट्यूबुल्स की कोशिकाएं इफरेंट के, इफरेंट वेसल्स के संपर्क में रहती हैं, ठीक है। कह रहा है किडनी द्वारा प्रति मिनट करीब 750 एम एल, कितना, 750 एम एल रक्त प्लाज्मा अथवा 1200 एम एल रक्त छाना जाता है। कितना, जो आपका ब्लड प्लाज्मा होता है वो कितना छाना जाता है, 750 एम एल प्रति मिनट, और आपका ये 1200 एम एल, ठीक है, ये सभी प्रति मिनट, ठीक है। जो आपका रक्त प्लाज्मा होता है वो कितना छाना जाता है, 750 एम एल, और ब्लड कितना आपका होता है, 1200 एम एल, ठीक है, प्रति मिनट ये छाना जाता है किसके द्वारा, किडनी के द्वारा, ठीक है। तो 750 एम एल और क्या हो जाएगा आपका 1200 एम एल, तो 1200 एम एल क्या है आपका ब्लड, और ये क्या आपका ब्लड प्लाज्मा, ठीक है, बीपी ब्लड प्रेशर नहीं, ब्लड प्लाज्मा। और करीब 125 एम एल द्रव छानकर यूरिनरी ट्यूबुल्स में पहुंचता है। कितना, 125 एम एल द्रव छनकर कहाँ पहुंचता है आपका, यूरिनरी ट्यूबुल्स में पहुंचता है, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, ये आपका यूरिन होता है, ठीक है। तथा, तथा रीअब्जॉर्प्शन के पश्चात मात्र एक एम एल, ठीक है, एक एम एल यूरिन का निर्माण होता है। अब जो आपका यूरिनरी, जो आपका द्रव छना है कितना, 125 एम एल द्रव। अब इसका क्या होता है, रीअब्जॉर्प्शन, मतलब इसमें जो भी आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें बची होंगी जो भी, वो आपका क्या हो जाता है, उसका रीअब्जॉर्प्शन हो जाता है, यानी कि दोबारा से उनका अवशोषण हो जाता है। और फिर आपका जो है मात्र एक एम एल यूरिया यूरिन का निर्माण होता है। तो यहाँ से कितना यूरिन बनेगा आपका, केवल वन जो है एम एल यूरिन का फॉर्मेशन यहाँ से होता है। कह रहा है इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि ट्यूब्यूल में फिल्ट्रेशन के साथ साथ रीअब्जॉर्प्शन की क्रिया भी नियमित रूप से होती है। ट्यूब्यूल्स में आपका फिल्ट्रेशन तो होता ही होता है और साथ ही साथ क्या होता है आपका रीअब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है, उसको दोबारा से अब्जॉर्ब किया जाता है, ठीक है, जो भी आपका बचा हुआ है, ठीक है। तो ये आपका स्ट्रक्चर हो जाएगा, इसको देख लो ध्यान से। कह रहा है detailed structure of urinary tubule, ठीक है। तो क्या है आपका ट्यूब्यूल्स का स्ट्रक्चर है, ठीक है, किसका, ट्यूब्यूल का, ठीक है, डिटेल्ड स्ट्रक्चर।
ट्यूब्यूल्स का जो है डिटेल्ड स्ट्रक्चर या स्ट्रक्चर का क्या है, ये विस्तार है, ठीक है। ट्यूब्यूल्स का विस्तार जो है यहाँ पर इन्होंने दिखाया है, तो इसको आपने क्या करना है, अच्छे से देख लेना है, ठीक है। चलिए किस तरह से बनाना है इसको, अगर आपने बनाना है तो क्या करना है, सबसे पहले आपने यहाँ से स्टार्ट करना है, ठीक है। कुछ इस तरह से ये आपको जो है बना लेना है इस तरह से, ठीक। उसके बाद आपने क्या करना है, इस तरह से एक जो है बड़ी सी, एक बड़ी सी जो है सेल बना देनी है। उसके बाद में क्या करना है, एक आपको यहाँ से क्या बना देना है, इफरेंट अल्टरनेट अल्टर एट्रियोल बना देना है। उसके बाद में क्या करना है आपको, कुछ इस तरह से, ठीक है। और ये आपकी चौड़ी चौड़ी कोशिकाओं की जो है बनी होती है, किसकी बनी होती है ये, चौड़ी चौड़ी कोशिकाओं की, ठीक है। और एक आपने इस तरह से बना देना है, ठीक है। मीन्स आपने क्या करना है, एक इस तरह से और उसके अंदर बना देना है, ठीक। उसके बाद ये आपका आ जाएगा, ये आ गया, और आपका ये कुछ इस तरह से आ जाएगा यहाँ पर। इस तरह से आपने क्या कर देना है, इसको ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, फिर इधर से जाना है और यहाँ से आपने दो जो है दोबारा से आपने दो यहाँ पर जो है सेल्स दोबारा से निकालनी है, कुछ इस तरह से। अभी इनके नाम भी देखेंगे क्या हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से इसको जो है आप ड्रॉ कर लेना अच्छे से। तो ये जो वाला आपका भाग होता है, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, ये आपका होता है पैरेक्सिमल ऑफ फर्स्ट, ठीक है। क्या होता है ये आपका प्रॉक्सिमल, ठीक है, प्रॉक्सिमल क्या होता है, पी आर ओ, प्रॉक्सिमल, ठीक है। प्रॉक्सिमल जिसे हमने क्या पढ़ा था, दूरस्थ वाला भाग, क्या पढ़ा था, दूरस्थ वाला भाग, ठीक है। क्या कहते हैं इसको, प्रॉक्सिमल, ठीक है, प्रॉक्सिमल ट्यूबुल्स या दूरस्थ वाला भाग, ठीक है। उसके बाद ये, ये जो आपका भाग होगा ये कौन सा होता है आपका, डिस्टल भाग, ठीक है, डिस्टल भाग, तो गलत हो गया ना। ये आपका जो प्रॉक्सिमल होता है ये कौन सा होता है आपका, निकटवर्ती, ठीक। प्रॉक्सिमल आपका कैसा होता है, निकटवर्ती, और आपका जो दूरस्थ होता है वो कौन सा होता है आपका, डिस्टल वाला आपका कौन सा होता है, ये होगा आपका दूरस्थ भाग।
ठीक है, या दूरस्थ ट्यूबुल या दूरस्थ कोशिका, ठीक है। तो इसने क्या, इसको क्या नाम देना है आपको, दूरस्थ कोश भाग, और ये क्या हो जाएगा आपका निकट निकटवर्ती, ठीक है, निकटवर्ती ट्यूबुल या नालिका। उसके बाद ये जो आपकी संरचना है, इसने क्या लिखना है आपको, अफरेंट, ठीक है, क्या लिखना है, इफरेंट, ठीक है, इफरेंट आर्ट्रियोल, ठीक है, इफरेंट आर्टियोल, आर्ट्रियोल। अब क्या इसका जो छोटा सा भाग यहाँ से कुछ इस तरह से निकाल के ये जो है संरचना इन्होंने यहाँ पर रख दी है, ठीक है, ये संरचना यहाँ से छोटा सा भाग लेकर यहाँ पर रख दिया है, ठीक है। उसके बाद इसमें जो संरचना बनी हुई है यहाँ पर, इसका क्या हो जाएगा, साइट ऑफ जक्स्टीग्लोम, ठीक है, क्या हो जाएगा, जक्स्टाग्लोम सेल्स, ये क्या हो जाएगी आपकी साइट ऑफ जक्स्टाग्लोम सेल कहलाती हैं। और ये जो आपकी सेल यहाँ, ये जो आपका भाग निकला होता है, इसे कहते हैं अफरेंट, अफरेंट आर्ट्रियोल, क्या कहते हैं, अफरेंट आर्ट्रियोल के नाम से जानते हैं। और इस वाले भाग को क्या कहोगे, ये वाला भाग कहलाता है आपका ग्लोमेरुलस, ठीक है, क्या कहलाएगा, ग्लोमेरुलस कैप्सूल, क्या कहलाएगा, ग्लोमेरुलस कैप्सूल। और ये जो आपकी चेन लाइक स्ट्रक्चर होती है, इसे कहते हैं हम ascending limb of loop of ascending limb, क्या कहते हैं, असेंडिंग लिम्ब कहते हैं, किसका, लूप ऑफ हेनले, ठीक है, ये हेनले लूप का असेंडिंग जो है लिम्ब है, ठीक है। और ये स्ट्रक्चर आपका क्या कहलाता है, हेनले लूप, जो कि आपका यू आकार के समान होता है, ठीक है। इधर आ जाओ, ये क्या हो जाएगा आपका डिसेंडिंग लिम्ब, क्या हो जाएगा आपका descending limb of Henle loop, ठीक है, डिसेंडिंग लिम्ब, ठीक है, ये आपका ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो जो ये नीचे को जो आ रहा है उसे क्या कहेंगे, असेंडिंग लिम्ब, जो ऊपर की ओर जा रहा है उसी भाग को हम क्या कहेंगे, डिसेंडिंग लिम्ब, ठीक है, किसका, हेनले लूप का। नेक्स्ट आपका इधर जो आपका दिखाई दे रहा है दूसरी संरचना, इसे क्या कहेंगे आप, जंक्शनल ट्यूब, क्या कहते हैं, जंक्शनल ट्यूब कहेंगे, ठीक है। और इसके नीचे वाले भाग को हम क्या कहेंगे, ये आपका कहलाता है कलेक्टिंग, ठीक है, कलेक्टिंग ट्यूब्यूल का, क्या कहलाता है, कलेक्टिंग ट्यूब्यूल का, ट्यूब्यूल का, ठीक है। ये दोनों भाग, ये वाला और आपका ये वाला, दोनों कहलाते हैं कलेक्टिंग ट्यूब्यूल का कहलाते हैं आपके, ठीक है। नेक्स्ट अगर इसकी बात करें तो ये क्या है आपका, इसका एक कटा हुआ छोटा सा भाग जो है आपको यहाँ पर दिखा दिया, जिसका नाम क्या है, डक्ट ऑफ बेलिनी, ठीक है, क्या है, डक्ट ऑफ बेलिनी के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपका क्या हो जाएगा, इस तरह से आपका detailed structure of urinary tubules, ठीक है। तो ये क्या है, यूरिनरी ट्यूबुल्स का एक विस्तार, विस्तारित चित्र है, या हम कह सकते हैं कि मतलब एक चित्र की व्याख्या की हुई है यहाँ पर, ठीक है। यूरिनरी ट्यूबुल्स के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो इस तरह से आपने क्या करना है, स्ट्रक्चर को बना देना है, ठीक है। तो इसके नाम देख लो कहाँ क्या लिखा हुआ है और क्या आपने लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट।
कह रहा है फिल्ट्रेशन की प्रक्रिया दो पदों में पूरी होती है। जो आपका फिल्ट्रेशन होता है, ठीक है, यूरिन में, ओ सॉरी किडनी में, वो आपका दो भागों में पूरा होता है। नंबर वन आपका क्या होगा, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। क्या होगा, ग्लोमेरुलर मेरुलर फिल्ट्रेशन। दूसरा आपका होगा ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन। पहले क्या होगा, ग्लोमेरुलर, ठीक है, यानी कि ग्लोमेरुलस द्वारा फिल्ट्रेशन होगा। उसके बाद क्या होगा, फिल्ट्रेशन का दोबारा से ट्यूबुलर अब्जॉर्प्शन, यानी कि ट्यूबुल्स द्वारा उसको दोबारा से अब्जॉर्ब किया जाएगा या रीअब्जॉर्प्शन किया जाएगा, ठीक है। पहला मैकेनिज्म ऑफ ग्लोमेल ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, जो ग्लोमेरुलर आपका फिल्ट्रेशन होता है उसकी मैकेनिज्म या उसकी क्रियाविधि किस तरह से होती है। कह रहा है ग्लोमेरुलस में स्थित आपके सूक्ष्म रक्त नलिकाएं केवल एंडोथीलियल सेल्स की एक परत द्वारा निर्मित होती हैं। किससे बनी होती है ये आपकी एंडोथीलियल सेल्स से, ठीक है, किससे, एंडोथीलियल सेल्स की परत द्वारा बनी होती हैं। जबकि आपकी डिफरेंट डिफरेंट आर्ट्रियोल पेशी मुक्त होती है, यानी कि जो आपकी डिफरेंट आर्टियोल्स होती है इनमें आपकी पेशी नहीं पाई जाती, ठीक है, पेशी नहीं पाई जाती है। तथा इसका रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर करीब कितना होगा आपका, सत्तर से पचहत्तर एम एम एच जी, ठीक है, कितना होगा, seventy two seventy five M M H G, ठीक है, मिलीमीटर पारा, ठीक है, क्या होता है एम एम एच जी आपका मिलीमीटर पारा, एम एम मीन्स मिलीमीटर और एच जी मीन्स पारा, ठीक है। तो ये क्या है आपकी दाब की एक इकाई है। यदि इतना दाब ग्लोमेरुलस पर पड़ जाए तो वह फट सकता है। कितना, सत्तर से पचहत्तर एम एम एच जी अगर आपका दाब जो है ग्लोमेरुलस पर पड़ जाए तो क्या हो सकता है, वो फट सकता है, यानी कि खराब हो सकता है। इसलिए इसके प्रतिरोध में कुछ विपरीत दबाव कार्य करता है जिसे नेगेटिव प्रेशर कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, कहीं आपका जो ग्लोमेरुल ग्लोमेरुलस है वो फट ना जाए, इसलिए क्या होता है इस पर एक दूसरा दूसरा या विपरीत जो है प्रेशर कार्य करता है जिसे क्या कहते हैं, नेगेटिव प्रेशर कहते हैं। क्या कहते हैं, जिसे नेगेटिव प्रेशर कहते हैं। तथा जिस दबाव द्वारा फिल्ट्रेशन होता है उसे इफेक्टिव प्रेशर कहते हैं, ठीक है। अब जो जिस दबाव से आपका फिल्ट्रेशन हो रहा है, जितना प्रेशर आपको चाहिए रहा चाहिए हो रहा है फिल्ट्रेशन के लिए, उसे कहते हैं इफेक्टिव प्रेशर, ठीक है। जी एफ आर क्या होता है आपका, जी एफ आर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो ये क्या हो जाएगा आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट। क्या होता है आपका G F R, glow glomerulus filtration रेट क्या होगा? ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट, ठीक है, यानी कि ग्लोमेरुलस द्वारा किस रेट में फिल्ट्रेशन हो रहा है या किस दर से जो है उसका फिल्ट्रेशन हो, हो रहा है। जो यह चेक करता है कि आपकी जो किडनी है वो किस तरह से कार्य करती है, ठीक है। तो G M G F R का मतलब क्या होता है, यह चेक करता है, क्या करता है, चेक करता है कि जो आपकी किडनीज हैं, जो आपकी किडनीज हैं वो किस तरह से काम कर रही हैं, ठीक है। क्या करता है, चेक करता है कि आपकी जो किडनीज हैं वो किस तरह से कार्य कर रही हैं, ठीक है। कौन, जी एफ आर। तो जी एफ आर किडनी से ब्लड सही से फिल्टर हो रहा है या नहीं उसका कैलकुलेशन करता है, ठीक है। कौन, जी एफ आर का काम क्या होता है, यानी कि ग्लो ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट का काम क्या होता है, ये चेक करता है कि जो आपकी किडनी है उनसे आपका ब्लड सही से फिल्टर हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है, तो इसको देखता है आपका जी एफ आर, ठीक है। ग्लोमेरुल ग्लोमेरुलस की तर रक्त नलिकाओं में रक्तचाप आपका 75 से 70 से 75 एम एम एच जी होता है, ठीक है। जो आपकी ग्लोमेरुलस की कोशिकाएं होती हैं उसका ब्लड प्रेशर कितना होता है, 70 टू 75 एम एम एच जी, ठीक है, या पारे का प्लस सेवेंटी से प्लस 75 एम एम एच जी, ठीक है। एच जी आपका पारा ही होता है। तो यहाँ पर आपको स्ट्रक्चर दे रखा है एक छोटा सा, किस तरह से जो है इसमें फिल्ट्रेशन होता है। तो ये आपने एक भाग ले लिया है, ठीक है, ये आपका कोई एक भाग है, ग्लोमेरुलस की यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। कुछ इस तरह से ये बाह्य परत है, इस तरह से आपका जो है ग्लोमेरुलस का स्ट्रक्चर जो है यहाँ पर जो है दिखाई देगा आपको। इस तरह से आपने इसको जो है ड्रॉ कर लेना है अच्छे से, ठीक है। अब होता क्या, जो आपका ये वाला भाग होता है, इस वाले भाग को क्या कहते हैं, यहाँ पर लिखा है आपका इफरेंट आर्ट्रियोल। क्या लिखा है, इफरेंट आर्ट्रियोल, जो कि आपका इधर वाला भाग होता है, ठीक है। इससे क्या होता है, एग्जिट होता है। दूसरा, इस वाले भाग को क्या कहते हैं, इस वाले भाग को कहते हैं अफरेंट आर्ट्रियोल, ठीक है। इफरेंट मतलब बाहर की ओर और अफरेंट मतलब आपका ये अंदर की ओर जो है इसको प्रवाह करता है, ठीक है। और जो आपका ये पूरा कैप्सूल है, ठीक है, ये आपका क्या कहलाता है, इसको हम कहते हैं वोमेन संपुट या वोमेन कैप्सूल कहते हैं। जो आपका ये वाला पूरा भाग जो है दिखाई दे रहा है डॉट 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 वाला, ठीक है, ये आपका क्या हो जाता है, वोमेन संपुट या वोमेन कैप्सूल हो जाता है। कह रहा है कोलोडियल ऑस्मोटिक प्रेशर कितना होता है आपका, थर्टी एम एम एच जी, ठीक है।
कोलोडियल या कोलाइडल जो है आपका ऑस्मोटिक प्रेशर, वो कितना होगा आपका thirty M M H G वाला, ठीक है, इसके अंदर वाला thirty M M H G, ठीक। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इस पर जो विपरीत इधर से लग रहा है, ठीक है, जो आपका निगेटिव या इस पर जो है इसकी दीवार पर जो आपका प्रेशर लग रहा है उसे क्या कहते हैं, ग्लोमेरुलर प्रेशर, ठीक है, सेवेंटी एम एम एच जी। कितना होता है आपका ग्लोमेरुलर, ठीक है, प्रेशर कितना होगा आपका सेवेंटी एम एम एच जी होगा। बाहर से आपकी ये जो आपकी दीवार है, ठीक है, ये वाली, इसका प्रेशर कितना लग रहा है इस पर, ठीक है, ये जो आपकी दीवार है इसका प्रेशर जो है अंदर वाली दीवार पर कितना लग रहा है, ठीक है, इसमें जो आपका डॉट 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 भरा हुआ है, ठीक है, ये जो आपका <clears throat> पदार्थ भरा हुआ है इसे कहते हैं इंटरवल, ठीक है, क्या कहते हैं, इंट्रावीनल प्रेशर, ठीक है, कितना हो जाएगा आपका फाइव एम एम एच जी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपके सभी जो है यहाँ पर दे रखे हैं, फाइव एम एम एच जी हो जाएगा, ये आपका कितना हो जाएगा थर्टी एम एम एच जी, ठीक है, और ये आपका कितना हो जाएगा ग्लोमेरुलर वाला pressure seventy M M H G, ठीक है। तो इस तरह से आपने बना लेना, मतलब कि जो आपकी ये वाली लाइन है, ठीक है, ये क्या होगा इसका अंदर वाला प्रेशर, ठीक, और जो आपका ग्लोमेरुलर प्रेशर है ये क्या होगा, इस पर प्रेशर डालेगा, ठीक है, जो अंदर आपका सैक भरा है वो क्या करेगा, इस वाली दीवार पर जो प्रेशर डालेगा उसी को कहते हैं ग्लोमेरुलर प्रेशर, ठीक है। और ये ये क्या हो जाएगा आपका इंट्रावेनल प्रेशर, ये क्या हो जाएगा जो आपकी बाहर वाली दीवार है ये ये दीवार, तो इसमें जो सैक भरा है वो अंदर वाली दीवार पे कितना प्रेशर लगा रहा है उसी को कहेंगे हम इंट्रावीनल प्रेशर, जो कि आपका five M M of H G होता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है विपरीत रक्तचाप, तो विपरीत रक्तचाप की अगर हम बात करें तो नंबर एक क्या होगा, कोलाइडी परासरण दाब, ठीक है, क्या होगा, कोलाइडल ऑस्मोटिक प्रेशर, ये कितना था आपका thirty M M of H G, ठीक है, कोलाइडल प्रेशर कितना था आपका थर्टी एम एम। सेकंड है आपका अंतराकाशी दाब, ठीक है, अंतराकाशी दाब कितना है आपका टेन एम एम एच जी, ठीक है, तो आपका कोलाइडल प्रेशर परासरण दाब कितना है थर्टी और अंतराकाशी दाब कितना आपका दस एम एम एच जी। अंतरावृक्क नालिका दाब, अंतरावृक्क नालिका दाब आपका कितना है पाँच एम एम ऑफ एच जी, ठीक है। तो टोटल योग कितना हो जाएगा, ठीक है, टोटल दाब आपका कितना हो जाएगा, तो ये टोटल दाब आपका हो जाएगा फोर्टी फाइव जो है एम एम ऑफ एच जी, कितना हो जाएगा forty five M M of H G, ठीक है। तीनों आपको प्रेशर याद रखना है। कोलाइडी परासरण कितना आपका thirty M M of H G, अंतराकाशी दाब कितना है दस एम एम एच जी, और आपका अंतरावृक्क नालिका दाब कितना है ये आपका हो जाएगा फाइव एम एम एच जी, ठीक है। तो कुल दाब जो है आपका कितना हो जाएगा forty five M M H G, ठीक है। इसको हमने कैलकुलेट कर लिया। नीचे अगर हम बात करें।
प्रभावी दाब, क्या इफेक्टिव प्रेशर की अगर हम बात कर लें तो क्या था आपका, जो आपका 75, ठीक है, कितना था आपका 72, आपका कितना था 75 एम एम एच जी था, कितना था 75 एम एम एच जी, ठीक है। उसमें से कुल टोटल प्रेशर को क्या करना है आपने, घटा देना है, ठीक है। तो 75 माइनस फोर्टी फाइव इक्वल टू कितना आ जाएगा आपका 30 एम एम ऑफ एच जी, जिसे हम क्या कहते हैं प्रभावी दाब, क्या कहते हैं प्रभावी दाब आपका कितना हो जाएगा 30 M M of H G हो जाएगा, ठीक है, 30 M M of H G. कह रहा है इसी प्रभावी दाब के कारण ब्लड प्लाज्मा से ग्लूकोज, वाटर, साल्ट, यूरिया तथा अन्य उत्सर्जी पदार्थ छनकर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में आ जाते हैं। कहाँ आ जाते हैं? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में, फिल्ट्रेट में आ जाते हैं। किसके कारण? ये जो आपका प्रभावी दाब आया है, ठीक है, कितना आया यहाँ पर 30 आया है, आपका थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। तो इसी दाब के कारण जो प्लाज्मा, ठीक है, ब्लड प्लाज्मा से, ब्लड प्लाज्मा के अंदर क्या होता है आपका, जैसे ग्लूकोज हो गया, वाटर हो गया, सॉल्ट हो गया, यूरिया हो गया, और इसके अलावा आपके अन्य उत्सर्जी पदार्थ हो सकते हैं। ये छनकर कहाँ पहुँच जाते हैं आपके ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में आ जाते हैं। क्या आ जाते हैं? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में ये छनकर आपके आ जाते हैं। इसके बाद की कहानी क्या है, कह रहा है इसके बाद रीअब्जॉर्प्शन की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। अब दोबारा से ये सभी आ गए, अब यहाँ से दोबारा से आपका क्या होगा, रीअब्जॉर्प्शन होगा, ठीक है, क्या होगा, रीअब्जॉर्प्शन। तो यहाँ पर बात करेंगे हम रीअब्जॉर्प्शन की, रीअब्जॉर्प्शन, ठीक है, ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन क्या होगा आपका, नलिका द्वारा रीअब्जॉर्प्शन किस तरह से होगा, कह रहा है ट्यूबुल्स या नलिका का मुख्य कार्य कुछ पदार्थों का पूर्ण रीअब्जॉर्प्शन, कुछ का सीमित अब्जॉर्प्शन, ठीक है, और कह रहा तथा कुछ को कॉन्सेंट्रेट करके कलेक्शन ट्यूबुल तक पहुंचाना है। किसका काम? ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या है, कह रहा है जो आपका ट्यूबुल होता है उसका मुख्य कार्य क्या होता है, कुछ का, कुछ पदार्थों का पूर्ण रीअब्जॉर्प्शन, यानी कि कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जैसे आपका क्या होगा ग्लूकोज, इनका तो पूरी तरह से अब्जॉर्प्शन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पूरी तरह से अवशोषण जो है हो जाएगा, ठीक है। और कुछ का सीमित अब्जॉर्प्शन, जैसे आपका वाटर हो गया तो वाटर का क्या होगा, एक सीमित अब्जॉर्प्शन होगा, मतलब वो जो जितना वाटर है पूरे वाटर का जो अब्जॉर्प्शन यहाँ पर नहीं होगा। तथा कुछ का क्या होता है, कुछ को कॉन्सेंट्रेट करके क्या करता है, कलेक्शन ट्यूब तक पहुंचाता है। कुछ को क्या करता है, कॉन्सेंट्रेट करता है, ठीक है, उनकी सांद्रता में परिवर्तन करता है और क्या कर देता है, कलेक्शन ट्यूब तक, ट्यूब तक ये पहुंचाने का कार्य करता है। कौन आपका? ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन, ठीक। ये इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है ग्लूकोज का पुनः अवशोषण किस तरह से होता है, ठीक है। ग्लूकोज का रीअब्जॉर्प्शन या पुनः अवशोषण, तो रीअब्जॉर्प्शन आप ग्लूकोज की अगर हम बात करें तो कह रहा है अपने अति सूक्ष्म मॉलिक्यूलर आकार के कारण प्रायः सभी ग्लूकोज ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में आ जाते हैं। जो आपका ग्लूकोज होता है, कह रहा है कि उसका आकार और साइज बहुत छोटा होता है, इसी कारण ये कहा जाता है, इसी कारण ये आ जाता है सभी ग्लूकोज कहाँ पहुंच जाते हैं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में जो है पहुंच जाते हैं, ठीक है, या ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में आ जाते हैं कौन आपके सभी ग्लूकोज, तथा बाद में इनका ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन होता है। अब ये कहाँ आ गए आपके ग्लोमेल-, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में आ गए। अब दोबारा क्या होगा, इनका ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन होगा, ठीक है। इसके बाद रीअब्जॉर्प्शन का क्षेत्र ट्यूबुल का प्रॉक्सिमल भाग होता है। किसका होता है, जो आपका ट्यूबुल है उसका प्रॉक्सिमल भाग क्या होता है, रीअब्जॉर्प्शन का भाग होता है, ठीक है। प्रॉक्सिमल या निकटवर्ती भाग, ठीक है, निकटवर्ती भाग, निकटवर्ती भाग, ठीक है, क्या होता है, रीअब्जॉर्प्शन का क्षेत्र होता है, ठीक है, ट्यूबुल्स का। तो यहाँ पर ये आपकी रीअब्जॉर्प्शन की कहानी है, तो इसको आपने क्या करना है, अच्छे से देख लेना है। Mechanism of urine formation in a single nephron, ये क्या है आपका एक नेफ्रॉन है, क्या है आपका एक नेफ्रॉन है, ठीक है। तो एक नेफ्रॉन में क्या हो रहा है आपका यूरिन फॉर्मेशन का निर्माण हो रहा है। क्या हो रहा है, यूरिन फॉर्मेशन की मैकेनिज्म या क्रियाविधि, यूरिन फॉर्मेशन की क्रियाविधि किसमें, एक नेफ्रॉन में, ठीक है। तो ये क्या है आपका एक नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है, इसमें किस तरह से जो है आपका यूरिन फॉर्मेशन हो रहा है या किस तरह से यूरिन का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, वो इसमें आपको बताया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले ये आपका क्या हो जाएगा, ये जो आपका भाग है इसे क्या कहते हैं, इसे बोमेन कैप्सूल कहते हैं या इसको बोमेन संपुट के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो आपका सॉल्यूशन होता है, क्या होता है, सॉल्यूशन होता है, वो कैसा होता है आपका आइसोटोनिक होता है। कैसा होता है, आइसोटोनिक या आपका समपरासरी विलयन होता है। कैसा होता है, समपरासरी। तो ये विलयन कैसा होगा आपका, समपरासरी, ठीक है, यानी कि कॉन्सेंट्रेशन कैसी होगी इसकी, समान होगी, कहने का मतलब ये है। तो इसमें क्या होगा आपका, सॉल्ट होगा, प्रोटीन होगा और ग्लूकोज होगा, ठीक है, वाटर, और बाकी आपके ये आयंस हैं, ठीक है, पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, ठीक है। तो ये क्या आपका आइसोटोनिक, ठीक है, सॉल्यूशन। अब देखो आइसोटोनिक से धीरे धीरे क्या बन रहा है अभी, ये हाइपरटोनिक जा रहा है। कहाँ जा रहा है, हाइपरटोनिक, ठीक है। मतलब हाइपरटोनिक क्या होगा आपका, अति परासरी, अति परासरी, ठीक है। तो ये क्या है आपका समपरासरी, और ये कैसा विलयन है आपका नीचे की ओर आ रहा है तो कैसा हो जाएगा आपका अति परासरी, ठीक है। उसके बाद ये थोड़ा आपका ऊपर को जाएगा, फिर से ये क्या हो जाएगा आपका हाइपरटोनिक, यानी कि ये भी कैसा होगा आपका अति परासरी, अति परासरी विलयन हो जाएगा, ठीक है। और दोबारा से आपका ऊपर पहुंच जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर भी क्या है आपका हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है, क्या है ये हाइपरटोनिक टॉनिक सॉल्यूशन है, ठीक है। जहाँ पर क्या होगा, इसमें क्या था आपके आयंस वगैरह थे, ठीक है, Na के थे और आपके पोटेशियम के थे, ठीक है, Na और पोटेशियम, ठीक है। इसमें क्या था आपका सॉल्ट था, प्रोटीन था, वाटर था और क्या था आपका ग्लूकोज वगैरह वगैरह इसमें था, जो कि आपका एक कैसा सॉल्यूशन था, आइसोटोनिक सॉल्यूशन था, ठीक है। अब ये कहाँ आ रहा है, इस नलिका द्वारा, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं हेनले लूप कहते हैं। क्या कहते हैं, हेनले लूप, जो कि आपके यू आकार की संरचना होती है, ठीक है। ये क्या आपके यू आकार की संरचना है, जिसे क्या कहते हैं हेनले लूप कहते हैं। इसी के माध्यम से आपका जो आइसोटोनिक सॉल्यूशन है वो कुछ इधर आएगा, ठीक है, इधर आएगा। अब ये कैसा है, अभी भी ये आपका क्या है हाइपरटोनिक। अब यहाँ पर जो आपके आयंस थे वो धीरे धीरे क्या हो जाते हैं, बाहर निकलने लगते हैं, ठीक है, धीरे धीरे आयंस आपके बाहर निकलने लगते हैं, ठीक है। और क्या होगा भाई, यहाँ पर जो आपका Na था वो अब धीरे धीरे कैसा हो गया, बाहर निकल रहा है, प्लस जब जितना Na निकलेगा वो उतना ही अंदर से आपका क्या आ जाएगा, पोटेशियम आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा आपका पोटेशियम इसमें एंटर कर जाएगा, ठीक है, प्लस आपका जल भी यहाँ से जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक है। और क्या हो जाएगा, एक्टिव रीअब्जॉर्प्शन, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका रीअब्जॉर्प्शन की क्रिया जो है शुरू हो जाएगी, ठीक। इधर आपका क्या निकल जाएगा, इधर इस, ये क्या हो जाएगा आपका कलेक्टिंग ट्यूबुल्स, ठीक है। अब ये कहाँ पहुंच जाएगा आपका, यहाँ से कहाँ पहुंच जाएगा आपका जो भी बचा हुआ है वो कहाँ पहुंच जाएगा, रीअब्जॉर्प्शन के बाद कलेक्टिंग ट्यूब में पहुंच जाएगा, ठीक। यहाँ से आपका कुछ वाटर जो है निकल जाएगा, क्या हो जाएगा, कुछ वाटर निकल जाएगा। ये कैसा हो सकता है आपका एसिडिक और एल्कलीन हाइपरटोनिक, कैसा होगा आपका एसिडिक हो सकता है और आपका बेसिक हो सकता है, ठीक है। कैसा होगा एसिडिक बेसिक आपका हाइपरटोनिक, यानी कि अति परासरी, कैसा होगा अति परासरी, ठीक है। ये रा बना हुआ है, तो ये क्या होगा आपका डिस्टल ट्यूबुल, ठीक है। और ये क्या होगा आपका प्रॉक्सिमल, यानी कि निकटवर्ती, क्या होगा निकटवर्ती नलिका, और ये क्या थी आपकी दूरस्थ नलिका। तो इस तरह से आपकी निकटवर्ती और दूरस्थ दोनों नलिकाएं थी। निकटवर्ती में क्या था आपका हाइपरटोनिक सॉल्यू-, आइसोटोनिक सॉल्यूशन था, ठीक है, जो हेनले लूप द्वारा कहाँ पहुँच गया आपका, दूरस्थ नलिका में पहुँच गया, ठीक है। अब दूरस्थ नल इसमें क्या हुआ था, दोबारा से आपका रीअब्जॉर्प्शन होगा, फिर क्या होगा, जो बचा हुआ पार्ट होगा वो कहाँ पहुँच जाएगा आपका, कलेक्टिंग ट्यूबवेल में पहुँच जाएगा, ठीक है। वहाँ से आपका वाटर कुछ बाहर निकल जाएगा और क्या होगा आपका, जो आपका बाहर निकलेगा वो कैसा होगा आपका, एसिडिक बेसिक और ये इस तरह का आपका एक हाइपरटोनिक सॉल्यूशन जो है मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाता है, ये आपकी मैकेनिज्म है यूरिया के फॉर्मेशन की, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपका यूरिया का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है ग्लूकोज की प्रारंभिक मात्रा का डिफ्यूजन कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के आधार पर होता है। जो आपका ग्लूकोज है उसकी प्रारंभिक मात्रा यानी कि शुरू में जिस शुरू में इसका जो डिफ्यूजन होगा वो किसके आधार पर होगा, कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के आधार पर होगा, ठीक है। लेकिन पूरा रीअब्जॉर्प्शन एक्टिव ट्रांसपोर्ट की क्रिया द्वारा होता है। इधर जो आपका पूरा अब्जॉर्प्शन होगा वो कहाँ होगा, एक्टिव ट्रांसपोर्ट की क्रिया द्वारा होता है। और इसी क्रिया के संपन्न होने के लिए एंजाइम एनर्जी तथा वाहक मॉलिक्यूल्स की आवश्यकता होती है। किसकी, जो आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट द्वारा रीअब्जॉर्प्शन हो रहा है ग्लूकोज का, इसके लिए किसकी आवश्यकता होती है भाई, एंजाइम एनर्जी की, ठीक है। एंजाइम एनर्जी की आवश्यकता होती है तथा वाहक मॉलिक्यूल यानी कि ऐसा मॉलिक्यूल जो उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाए, ठीक है, ऐसे मॉलिक्यूल की आवश्यकता होती है। ये ग्लूकोज की पूरी मात्रा को कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के विपरीत ट्यूब्यूल से इफरेंट वाहिनियों में पहुँचा देते हैं। कहाँ ले जाते हैं भैया ये ग्लूकोज को, कहाँ पहुँचा देते हैं, ग्लूकोज की पूरी मात्रा को कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के विपरीत, ठीक है, इसके विपरीत ट्यूब्यूल्स में इफरेंट वाहिनी में पहुँचा देते हैं। कहाँ पहुँचा देते हैं आपके इफरेंट वेसल्स में इसको पहुँचा देते हैं। कह रहा है यदि किसी कारणवश, ठीक है, यदि किसी कारणवश या किसी तरह से ग्लूकोज का पूरा रीअब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है, उस स्थिति में क्या होगा, उस स्थिति में वह मूत्र के साथ विसर्जित होने लगता है, ठीक है। अगर मान लो जो आपका ग्लूकोज है इसका पूरी तरह से रीअब्जॉर्प्शन नहीं हो पाया, जब रीअब्जॉर्प्शन नहीं होगा तो उसकी मात्रा कहाँ चली जाएगी, आपके मूत्र के साथ जो है बाहर निकल जाएगी, ठीक है, या मूत्र के साथ विसर्जित होने लगता है। और इसे ही क्या कहते हैं, इसे ही डायबिटीज मेलिएटस कहते हैं। क्या कहते हैं, डायबिटीज मेलिएटस कहते हैं, ठीक है। जब आप में क्या होता है, ग्लूकोज की मात्रा जो है आपके यूरिन के साथ बाहर आने लगती है, उसी को डायबिटीज मेलिएटस के नाम से जानते हैं। बी कह रहा है जल का पुनः अवशोषण या वाटर रीअब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो कह रहा है इसका रीअब्जॉर्प्शन किसका, जल का रीअब्जॉर्प्शन प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल्स से प्रारंभ होता है। कहाँ से प्रारंभ होगा आपका, प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल्स या निकटवर्ती ट्यूब्यूल्स जो है इसका प्रारंभ होता है, ठीक है, निकटवर्ती, ठीक है। इसी में था आपका प्रोटीन, वाटर और आयंस और आपका ग्लूकोज, ठीक है, सब इसी में था आपका प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल्स में। तो जल का अवशोषण जो है पुनः अवशोषण आपका यहीं से शुरू हो जाता है और आपका डिस्टल ट्यूब्यूल में समाप्त हो जाता है। कहाँ खत्म हो जाता है आपका? दूरस्थ में, ठीक है। कहाँ? दूरस्थ नलिका में जो है ये आपका समाप्त हो जाता है। क्या? वाटर रीअब्जॉर्प्शन या जल का पुनः अवशोषण, ठीक है। और कह रहा है इसके रीअब्जॉर्प्शन में Na plus विशेष योगदान करते हैं। जो आपके आयंस होते हैं सोडियम के या पोटेशियम के, उनमें से जो आपका सोडियम का आयन होता है वो इसमें विशेष योगदान देता है या भाग लेता है। करीब 70 से 80 परसेंट वाटर जो है वो सिंपल डिफ्यूजन द्वारा प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल्स से इफरेंट ब्रांच में चला जाता है। कहाँ चला जाता है? प्रॉक्सिमल डिफरेंस से आपका इफरेंट से आपका कहाँ, प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल्स से कहाँ चला जाता है? इफरेंट ब्रांच में चला जाता है। कितना? 70 से 80 परसेंट वाटर, ठीक है। तथा कह रहा है और शेष जो बचा हुआ आपका Na plus तथा K plus ions के द्वारा आयनिक इक्विलिब्रियम बनाए रखने के उद्देश्य से डिफ्यूज करता है। क्या करता है अभी इसका? आयनिक इक्विलिब्रियम, ठीक है, या आपका आयनिक आयनिक इक्विलिब्रियम, ठीक है, बनाए रखने के उद्देश्य से क्या करता है? इसको डिफ्यूज करता है, ठीक है। नेक्स्ट थोड़ा सा और रह गया है, कह रहा है मैमल्स, मैमल्स में वाटर रीअब्जॉर्प्शन की क्रिया एंटी डायूरेट हार्मोन्स, ठीक है, क्या ADH द्वारा जो है नियंत्रित होती है, ठीक है। जो आपके मैमल्स होते हैं उनमें वाटर का रीअब्जॉर्प्शन किस तरह से होता है, वो क्रिया आपकी किसके द्वारा होती है, वो आपकी होती है ADH यानी कि एंटी डायूरेट हार्मोन। ये आपका क्या होता है, हार्मोन होता है जो कि क्या करता है, वाटर के रीअब्जॉर्प्शन को नियंत्रित करता है। कह रहा मूत्र में जल की अधिक मात्रा होने पर इसे डाईयूरियसिस क्या कहते हैं, डाईयूरियसिस अथवा डायबिटीज इंसिपिडेंस कहा जाता है। क्या कहते हैं भाई, मूत्र में जब जल की मात्रा अधिक हो जाती है उसे क्या कहते हैं, डाईयूरियसिस, या इसको कहते हैं डायबिटीज के नाम से जानते हैं, ठीक है, डायबिटीज इंसिपेंडेंस कहते हैं, ठीक है। सी आपका क्या हो जाएगा, विभिन्न आयनों का पुनः अवशोषण। जो आपके आयन थे पोटेशियम और सोडियम, इन आयनों का रीअब्जॉर्प्शन क्या होता है, ठीक है, रीअब्जॉर्प्शन ऑफ वेरियस आयन जैसे Na plus और K plus. कह रहा मुख्य रूप से Na का तथा K का, ठीक है, यानी कि सोडियम और पोटेशियम आयन होते हैं। क्या होते हैं, ये दो ही आपके आयन है जो मुख्य रूप से पाए जाते हैं। इनमें आपका जो सोडियम होता है उसका रीअब्जॉर्प्शन जो है अधिक महत्व का होता है। इसका सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन कैसा होता है, मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है, या इसका महत्व जो है अधिक होता है। इसके रीअब्जॉर्प्शन में क्या होता है, एल्डोस्टेरोन, क्या होता है, एल्डोस्टेरोन नाम का एक हार्मोन होता है जो विशेष मदद करता है। कौन, एल्ड्रो एल्डो स्टोर एल्डोस्टेरोन, ठीक है।
एल्डोस्टेरोन नाम का एक हार्मोन होता है जो किसमें मदद मदद करता है? रीअब्जॉर्प्शन ऑफ सोडियम में, ठीक है। कह रहा है यह शरीर में Na प्लस की मात्रा नियंत्रित करता है। किसको नियंत्रित करता है? जो आपका Na प्लस है या आपका Na है, ठीक है, ये आपके शरीर में नियंत्रित रहता है, ठीक है, इसी हार्मोन की वजह से। कह रहा है DCT में वाटर और आयन का रीअब्जॉर्प्शन होता है। किसमें? जो आपका DTC होता है इसमें वाटर और जो है आपके आयंस का जो है रीअब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। तो DTC की अगर हम बात करें तो इसको कहते हैं distal, D I S T A L, distal convoluted, convoluted, ठीक है, और आपका tubule, T U B U L E, ठीक है। तो ये जगह आपका डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल में वाटर आयन का, वाटर और आयंस का रीअब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। तो ये जो आपका वाटर है और आयन है इनका दोबारा से रीअब्जॉर्प्शन कहाँ होता है? डिस्टल यानी कि दूरस्थ नलिका में होता है। कहाँ होता है आपका? दूरस्थ नलिका में जो है इनका अब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। इसके बाद कह रहा है रीअब्जॉर्प्शन, क्या कि रीअब्जॉर्प्शन की पूरी क्रिया होने के बाद जो यूरिन कलेक्टिंग डक्ट में पहुंचता है, कहाँ पहुंचता है? कलेक्टिंग डक्ट में पहुंचता है, वह हाइपरटोनिक होता है। अब मान लो क्या हो गया आपका रीअब्जॉर्प्शन हो गया, जो कि आपका कहाँ होता है? DCT में होता है, ठीक है, D T D C T में होता है, ठीक है, जो कि आपका डिस्टल ट्यूबुल्स में होता है। अब क्या होगा, मान लो यहाँ पर आपका क्या होगा, रीअब्जॉर्प्शन की प्रक्रिया पूरी हो गई या ये रीअब्जॉर्प्शन पूरी तरह से हो गया। अब क्या होगा, जो यूरिन आपका कलेक्टिव ट्यूब में पहुंचता है, ठीक है, इस तरह से आपका एक ट्यूब था, ठीक है, कुछ इस तरह से बना हुआ, इसमें आपका जो यूरिन पहुंचेगा, ठीक है, क्या पहुंचेगा, यूरिन पहुंचेगा, ठीक, यूरिन, इसमें जो आपका यूरिन पहुंचता है वह हाइपरटोनिक होता है। कैसा होता है आपका? हाइपरटोनिक या अति परासरी। कैसा होगा आपका? अति परासरी होता है, ठीक है। और अंत में यूरेटर्स द्वारा गुर्दों से मूत्राशय में पहुंचा दिया जाता है। कहाँ पहुंचा दिया जाएगा? सबसे बाद में आपके जो यूरेटर्स होते हैं उनके द्वारा कहाँ पहुंचा दिया जाएगा? गुर्दे के, गुर्दे से मूत्राशय में पहुंचा दिया जाता है, ठीक है। तो गुर्दे द्वारा मूत्राशय में इसको पहुंचा दिया जाता है, जो कि आपका यूरिया का कैसा होता है विलयन? हाइपरटोनिक या अति परासरी विलयन होता है। तो ये तो था आपका क्वेश्चन नंबर 16, ठीक है, जिसमें हमने पढ़ा था कि आपका जो मूत्र का निर्माण है, ठीक है, वृक्क मूत्र का निर्माण में वृक्क के महत्व पर प्रकाश डालिए। तो इस तरह से मतलब मूत्र का निर्माण वृक्क में किस तरह से होता है ये आपने बताना है। यह कह रहा है वृक्क की संरचना तथा कार्यों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट होता है। थोड़ा लंबा क्वेश्चन है, ठीक है, दो एक बार अगर आप इसको देख लेंगे, अच्छे से पढ़ लेंगे तो ये आपको याद हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.